नमस्कार दोस्तों आप लोग का फिर्शेकबर स्वागत था हमारी चैनल में जैसे कि दोस्तों आप लोग को पता ही है सोरब गंगुली को बीसी से आई का नया अध्यक्ष की पद में चुना गया है और उसी के चलते उन्हें बुद्बर को इस नया पॉत पर जोएन भी किया ह दोस्तों उनके बारे में आप लोग को एक बहुत ही खास बात बता दे कि उसी दिन उन्होंने एक 19 सल पुराना ब्लेजर पहन के आये थे आखिर क्या खास बात है इस ब्लेजर में और 19 सल बाद ही हुनने ये ब्लेजर क्यों पहना पुरा जानेंगे खुद उनकी जबान से लेकिन दोस्तों इससे पहले जो लोग चैनल में नहीं है चैनल को जरूर सब्सक्रेब करें क्योंकि ऐसी इंट्रेस्टिंग और अप्डेट न्यूस इस चैनल में हम लोग रोज अपलूट करते रहते हैं और सब्सक्रेब करने के बाद जो घंटा वाला बटने बोभी प्र पानी चीजों से काफी प्यार है मुम्मय में बोट की सालाना आम सबाव वैटक में दादा की नाम से मौशूर शौरब गंगुली ने दुनिया की सबसे आमीर क्रिकेट बोट बीसी से की अद्धिक्षपत की जिम्मेदरी समाली और उसी दोरान वो जो ब्लेजर पहने थे द में बताया मुझे ये ब्लेजर तब मिला था जब में भरतियों टीम का कप्तन न्यूक थो था इसलिए इस खास मौके पर मैंने इसे पहनने का फैसला किया मगर मुझे ये एहसास नहीं हुआ कि ये अप धिला हो चुका है दोस्तो अपलो को बता दे की शवरव गांगूली पाट साल तक भरतियों का पतन पत की जिम्मयदरी सवाली थी महमद अजर उद्र दिन के बाद शाल 10 हुजर में गांगूली को भरतियों टीम का कप्तन बनया गया था वतोर कप्तान उन्होंने टीम को जीतना सिखाया और भाड़तियों टीम में उनका एहम युगदन भी रहा है सन्नेस के बाद शायदी उन्हें ये ब्लेजर पहनने का मौका मिला होगा मगर दोस्तो बिशी सेय की अध्यक्षपत की जीमेदारी समालने की इस खास मौके पर दादा ने पुराने ब्लेजर को ही पहनना उचित समझा दोस्तो दादा की नाम से महशूर शौरब गंगुली दुन्या की सबसे आमिर क्रिकेट बोर्ड बिशी सेय की अध्यक्षपत समालने के साथ ही सुप्रीम कोट की निगरानी में बोर्ड का कामकाज देख रही प्रशाशुकों की समयती का करेकाल भी खतम हो गया है आप बोर्ड से जुरी सभी कामकाज बिशी सेय की चुनेगाई ने प्रतिनीदी ही समालेंगे तो दोस्तो यह था खास बात उनकी ब्लैजर के बारे में आपको यह जानकरी कैसा लगा कोमेंट बॉक्स में लिखके ज़रूर बताईए और वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को अभी से लैक करें शेयर करें और ऐसे इंट्रेस्टिंग और अपडेट वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्रीब करें तब तक के लिए दोस्तो सुषत रहें सलामत रहें जाइह इंद बन्नै मातरूम